Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hope करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपने मतलब कि वर्ड्स की केयर कैसे करें, अपने जानवरों को सेहतमंद कैसे रखें ताकि वो अंडे देती रहे, वो बीमार भी ना हो और उनकी शाइनिंग भी बनी रहे। तो गाइस इसके लिए आपको बहुत सारे तरीके मैं आज बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक भी ज़रूर देना। Mostly half of the viewers है जो मेरे चैनल पे, उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो गाइस सबसे पहले टिप है कि आप उनको खाने पीने में क्या दे रहे हो, ठीक है। आ, मतलब अगर अगर आपके मुर्गे की खाना पीना अच्छा नहीं है, वो ढंग से नहीं खा पा रहा है, वो स्ट्रेस फ्री लाइफ नहीं जी पा रहा है, तो वो अच्छे से बढ़ भूल भी नहीं पाएगा, मतलब कि वो कहीं ना कहीं कमज़ोर रह जाएगा, एक जगह पे खड़ा रहेगा, इधर उधर अब से डर के भागेगा। तो गाइस सबसे पहले तो जो चीज़ मैटर करती है वो मैटर करती है कि उनके रहने के लिए जगह क्या है, कितनी बड़ी है, कितने आराम से वो रह रहे हैं, उसमें वो तंग तो नहीं है, एक दूसरे को काटते तो नहीं है। सबसे पहले तो यही पॉइंट मैटर करता है। अगर आपके पास मतलब कि मुर्गियों के रखने मुर्गियों को रखने के लिए खुली डुली जगह है, आपके पास जानवर अच्छे से घूम फिर सकता है, तो वो खुश रहेंगे। और उसके बाद आपको ध्यान रखना है सेकंड पॉइंट का कि वो आप उनको क्या डाल रहे हो, कितना डाल रहे हो, कितनी क्वांटिटी में डाल रहे हो, एक्स्ट्रा सप्लीमेंट्स आप उनको क्या दे रहे हो साथ में। जैसे कि मेरे ये जो जानवर है इनको मैं बेसिकली तो मक्की, ज्वार, कणक, बाजरा, चावल वगैरह ही डालता हूँ। उसके साथ साथ इनको एक पोल्ट्री फीड भी डालता हूँ तीन नंबर की। उससे क्या होता है, इनकी शाइनिंग बनी रहती है और ये हेल्दी वगैरह भी रहते हैं, ठीक है। तो फीड के साथ साथ आप उनको पानी में कौन सा सप्लीमेंट दे रहे हो, जैसे कि मुर्गियों में अंडे देने की वजह से अक्सर कैल्शियम की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से वो अंडे नहीं दे पाती हैं। अंडे ना दे, अंडे कैल्शियम, क्योंकि कैल्शियम है जो वो उसके उसकी वजह से ना अंडे का जो बाहर वाला शेल होता है वो बनता है। अगर मुर्गी में कैल्शियम की कमी रहेगी तो वो बाहर वाला शेल नहीं बनेगा, जिसकी वजह से बहुत सारे भाइयों की कंप्लेंट्स भी आती है कि हमारी मुर्गी अंडे क्यों नहीं दे रही है। तो इसी वजह से मुर्गी अंडे नहीं देती है, क्योंकि या तो उसकी डाइट अच्छी नहीं है, या उसके लिए रहने के लिए जगह अच्छी नहीं है, या फिर उसमें कैल्शियम की कमी है। आप जैसे देख सकते हैं कि मेरे सारे जानवर तंदुरुस्त हैं, मोटे हैं, हट्टे कट्टे हैं। इसके साथ साथ मैं इनको ना ये ये जो डायरी का उसको फीड डालते हैं हम दूध के लिए, ये भी इनको डाल के रखता हूँ, क्योंकि इसको खाने इसको खाने से ना मतलब कि ये मोटे तगड़े रहते हैं और इसको ये खाते भी बड़े खुश होके हैं। और उसके उसके बाद मतलब कि अगर आप जानवर को एक जगह बंद करके रखते हो तो कोशिश करें कि जो खेतों में हम अपने जानवरों के लिए चारा वगैरह उगाते हैं, बरसीन वगैरह या जवी वगैरह, बाजरा वगैरह, तो इनको नरम या कच्चा खिलाने की कोशिश करें, क्योंकि उससे भी इनको न्यूट्रिएंट्स या विटामिन्स वगैरह मिलते हैं। अगर आप खुले छोड़ते हो खेतों में तब तो आपका जानवर ऑटोमेटिकली ही स्वस्थ रहेगा और तगड़ा रहेगा।
टाइम टू टाइम इनकी डीवॉर्मिंग करनी बहुत ज़रूरी होती है, इनको वैक्सीनेशंस वगैरह प्रोवाइड करनी बहुत ज़रूरी होती है। मतलब कि कई बार क्या होता है, ज़्यादा खाने की वजह से भी अपना जानवर रुक जाता है, तो जिस वजह से वो फिर कमज़ोर होना स्टार्ट हो जाता है, खाता पीता नहीं है, फिर अंडे वगैरह देने बंद कर देते हैं। तो इनको लीवर वगैरह के सप्लीमेंट्स भी देने पड़ते हैं। लीवर फिफ्टी टू की गोलियाँ आप इनको दे सकते हो, जिसकी वजह से ये मतलब कि खुल के खाते पीते हैं और इनके शरीर को उतनी ज़्यादा न्यूट्रिएंट मिलते हैं, तो ये उतने ही हट्टे कट्ठे बन जाते हैं। और एटलीस्ट तो ट्राई करें कि 10-12 मुर्गियों में सिर्फ एक ही मुर्गा रखें, ताकि मुर्गियाँ तंग ना हो, परेशान ना हो, मुर्गे उनको बार बार क्रॉसिंग के लिए ना तंग करें। तो अपने जानवरों को धूप में चरने के लिए ज़रूर छोड़ें, क्योंकि धूप से इनको विटामिन वगैरह मिलते हैं, तो ये स्वस्थ रहते हैं। सर्दियों में इनको छाँव वाली जगह पे कभी मत बंद करना, और अगर शाम को बंद कर रहे हो तो इनको अच्छे से लाइट्स वगैरह प्रोवाइड करो ताकि ये वार्म रहे। इन चूज़ों को भी मैं, ये बीस बीस दिन के हो गए हैं, इन चूज़ों को भी मैंने पोल्ट्री की फीड स्टार्ट करके रखी है, तो ये भी अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। बहुत सारे छोटे छोटे स्टेप्स होते हैं जिनसे आप आ, मतलब कि वो कर सकते हो, मेक श्योर कर सकते हो कि आपका जानवर healthy रहे, खुश रहे, जिसकी वजह से आपको भी प्रॉफिट मिलता रहेगा और आपका जानवर भी आपसे तंग नहीं होगा। सबसे मेन पॉइंट तो यही होता है कि आपका मतलब कि खुड्डा खुला डुल्ला चाहिए, उसमें ज़्यादा वो नहीं चाहिए, भीड़ भाड़ नहीं चाहिए, ताकि मतलब कि आपका जानवर तंग ना रहे। जैसे कि मेरे इतने बड़े खुड्डे में सिर्फ दस मुर्गियाँ रहती हैं और ये अच्छे से अंडे वगैरह भी देती रहती हैं। तो गाइज़ आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो को लास्ट तक देखना ज़रूर ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें ऐसी टिप्स और ट्रिक्स के लिए। मिलती है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।